तो हम लोग क्या कर रहे हैं, जनवरी माह के Current Affairs को रिवाइज कर रहे हैं। जनवरी से लेकर सितंबर तक के Current Affairs को हम लोग रिवीजन करेंगे। और ये हमारा जो है सिर्फ वीडियो की बात करेंगे तो पार्ट थ्री है, ठीक है। पार्ट टू तक के वीडियो को अपलोड कर दिया गया, ये पार्ट थ्री है। और ये पार्ट थ्री से लेकर देखेंगे यहाँ पे एक से लेकर पंद्रह जनवरी तक के प्रश्नों को हम लोग इसमें देखेंगे, जो कि ये जनवरी का तीसरा वीडियो है, ठीक है। गुट निरपेक्ष आंदोलन एवं वर्तमान समय में नाम की प्रासंगिकता, ठीक है। नाम नॉन नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट होता है नाम। अब नाम के बारे में एक समय में नाम काफी चर्चा में था, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू जी का इसमें काफी अधिक इसको डेवलप करने में इनका योगदान था। इंडियन एक्सप्रेस का न्यूज है, इसको हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। हाल में ही उन्नीसवां गुट निरपेक्ष सम्मेलन या फिर आंदोलन शिखर सम्मेलन का 19 से 20 जनवरी युगांडा की राजधानी कंपाला में आयोजित किया गया, ठीक है। तो इस बार जो उन्नीसवां गुट निरपेक्ष आंदोलन कहाँ पे आयोजन किया गया, कंपाला में आयोजन किया गया। थीम क्या था इसका, तो साझा वैश्विक समृद्धि के लिए सहयोग को गहरा करना। अजरबैजान के बाद युगांडा ने वर्ष 2027 तक के लिए इसकी अध्यक्षता ग्रहण की है, ठीक है। तो पहले अजरबैजान अजरबैजान था, अब जाके युगांडा की बात करेंगे तो 2027 तक क्या रहेंगे, तो इसकी अध्यक्षता करेंगे। ध्यान में रखेंगे कौन, युगांडा। युगांडा की राजधानी कंपाला में उन्नीसवां गुट निरपेक्ष सम्मेलन का आयोजन किया गया है। अब यहाँ पे देखेंगे गुट निरपेक्ष सम्मेलन की बात करेंगे तो उन्नीसवें शिखर सम्मेलन की प्रमुख बिंदु क्या थी, तो नाम शिखर सम्मेलन के दौरान नेताओं ने गाजा में इजरायल की कार्रवाई की आलोचना की और संघर्ष को तत्काल समाप्त करने का भी आह्वान किया है। शिखर सम्मेलन ने कंपाला घोषणा को अपनाया, जिसमें से गाजा पट्टी में मानवीय सहायता की अनुमति देने के लिए संयुक्त राष्ट्र घोष संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव को लागू करने का आह्वान दिया है। एग्जाम में प्रश्न पूछेगा बताओ कंपाला घोषणा किससे संबंधित है, तो क्या बताओगे, गुट निरपेक्ष आंदोलन से संबंधित है कंपाला घोषणा। और कंपाला किसकी राजधानी है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, किसकी राजधानी है, युगांडा की राजधानी है, इसको आपको ध्यान में रखना है। भारत के विदेश मंत्री ने उन्नीसवें शिखर सम्मेलन में, ठीक है, भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया। कौन थे भारत के विदेश मंत्री? जयशंकर साहब गए थे, जिसे गाजा पट्टी के अस्थायी समाधान का मार्ग प्रशस्त किया और उन्होंने मानवीय संकट में तत्काल राहत की आवश्यकता पर बल दिया और पश्चिमी एशियाई देश में संघर्ष के प्रसार को रोकने का भी आग्रह किया है। भारत अपनी विश्वामित्र पहल के माध्यम से वैश्विक एकजुटता को सहयोग के प्रति प्रतिबद्धता पर भी मतलब क्या करता है, जोर देता है। अब यहाँ पे देखेंगे गुट निरपेक्ष से और भी बहुत सारे प्रश्न बनते हैं जिनके बारे में हम लोग चलेंगे, शीत युद्ध के दशक में चलेंगे। जरा ध्यान से चलिएगा, आप लोगों को सीधे ले जा रहा हूँ, लगभग कितने वर्ष पीछे, ठीक है, साठ से सत्तर वर्ष पीछे ले जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। गुट निरपेक्ष आंदोलन विकासशील देशों का एक गठबंधन है, ध्यान रखिएगा। जब जब शीत युद्ध जब प्रारंभ होता है तो दुनिया दो खेमों में बैठ जाती है। एक साम्यवादी खेमा होता है जिसका अगुवाई रूस कर रहा था, और दूसरा की बात करें पूंजीवादी खेमा होता है जिसका अगुवाई जो कौन कर रहा था, अमेरिका कर रहा था। तीसरे लोग जो थे न तो बड़े असमंजस में पड़ गए, वो नहीं चाहते से अमेरिका और अमेरिका और मतलब रसिया का युद्ध का अड्डा अपने यहाँ बनाए। तो तीन तीसरे कैटेगरी के लोग जो थे विकासशील देश थे, उन्होंने एक बीच का रास्ता निकाला। अब बोला से भाई साहब न तो हम साम्यवादी खेमा में जाएंगे, न तो रसिया के खेमे में जाएंगे, न तो पूंजीवादी खेमे में जाएंगे, that means न तो अमेरिका के खेमे में जाएंगे, हम लोग क्या गुट निरपेक्ष रहेंगे, किसी भी गुट में नहीं जाएंगे। और ऐसे खेमा का नेतृत्व कौन कर रहा था, भारत कर रहा था।
और ये विचार जो था नेहरू जी का विचार था। और इसी को दौरान देखो 1961 में, ठीक है, गुट निरपेक्ष का पहला पहला मतलब क्या होता है, सम्मेलन होता है। हालांकि बाडुंगा में 1955 में भी एक सम्मेलन हुई थी। किसी भी प्रमुख महाशक्ति के साथ गुट में शामिल होने से इनकार कर देना, ठीक है। हम द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति 1945 में हुई थी और यहाँ पे जो यूरोपियन शक्ति जो थे द्वितीय विश्व युद्ध से पहले से फ्रांस हुआ करता था और यूके हुए करता था, इनका पतन हो गया, इनकी स्थिति बहुत खराब थी। और जो महाशक्ति के तौर पे जो उभरा वो आपका यूएसए उभरा और साथ में मतलब उभरा रसिया उभरा, ठीक है। हाँ, इन लोगों ने आपस में लड़ना शुरू किया, दुनिया के पर, सारे सारे देशों को मतलब क्या किया, अपने में शामिल करना शुरू कर दिया, ठीक है। इन्होंने बारसा पैक्ट बनाया, इन्होंने नाटो बनाया, सीटो बनाया, क्या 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 सब बनाया, ठीक है। नाटो, सीटो, ये सब सैन्य संगठन हुआ करता था जिसमें बहुत सारे देशों को शामिल करते थे। हमारा पड़ोसी देश जो था पाकिस्तान, तुरंत अमेरिका के गुट में चला गया और सीटो में चला गया, ठीक है। सीटो में जाके वो शामिल हो गया, ठीक है। वो एक सैन्य संगठन था, अमेरिका के गुट में शामिल हो। भारत के साथ बहुत बड़ी चुनौती थी क्योंकि भारत न तो अमेरिका से संबंध खराब करना चाहता था, न रसिया से संबंध खराब करना चाहता था, दोनों के गुट में भी नहीं जाना चाहता था। तो ऐसे कंडीशन में 1961 की में शीत युद्ध के दौरान हुई थी इसकी स्थापना, जबकि इसकी शुरुआत की बात करें बाडुंगा में, ठीक है, 1955 में शुरुआत हो गई थी। तो बाडुंगा सम्मेलन की बात करें इंडोनेशिया में 1955 में इसकी शुरुआत हो गई थी, ठीक है, लेकिन 1961 में, ठीक है, शीत युद्ध के दौरान इसकी स्थापना की गई थी। इसकी स्थापना भारतीय प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का नाम ध्यान रखिएगा, युगोस्लाविया के राष्ट्रपिता थे जिनका नाम था टीटो, मिस्र के, ठीक है, गमाल अब्देल नासिर, ठीक है, इंडोनेशिया के सुकर्णो साहब और घाना के नुक्र नुक्रमाह साहब की योगदान से किया गया था। प्रमुख नेता कौन कौन थे? तो भारत के जवाहरलाल नेहरू साहब थे, ठीक है, जोसेफ टीटो की बात करें जो कि युगोस्लाविया के थे, ध्यान में रखना है। और साथ में मिस्र की बात करेंगे तो कर्नल नासिर ध्यान में रखना है, इंडोनेशिया के डॉक्टर सुकर्णो का नाम आपको ध्यान में रखना है और घाना के नुक्रुमाह का नाम आपको ध्यान में रखना है। ये प्रमुख नेता था जिन्होंने गुटनिरपेक्ष आंदोलन को आगे बढ़ाया। वर्तमान में अगर बात करेंगे तो आंदोलन में 120 सदस्य, भारत संस्थापक सदस्यों में से एक है, ठीक है, भारत ने इसकी स्थापना की थी। वर्तमान में नाम राष्ट्रों का दूसरा सबसे बड़ा समूह की बात करेंगे, संयुक्त राष्ट्र के बाद नाम जो है राष्ट्रों का दूसरा सबसे बड़ा मतलब सदस्य है। संयुक्त राष्ट्र में कितने देशों का समूह है? संयुक्त राष्ट्र में कितना है, ठीक है, कितने देश है संयुक्त राष्ट्र में? 195 के आसपास है ना, अ,
हाँ हाँ।
कितना, एक सौ पंचानवे,
हाँ एक सौ पंचानवे ही है।
ठीक है। और ये अभी आप देखोगे तो 120 के साथ मतलब ये दूसरे नंबर पे आ गया, ठीक है।
लास्ट में एक ऐड हो रहा था।
नाम का कोई अस्थायी सचिवालय नहीं है, ठीक है, या औपनिवेशिक स्थापना, चार्टर अधिनियम या संधि कुछ भी नहीं है। शिखर सम्मेलन आमतौर पे कितने वर्षों में होता है? तीन वर्ष में होता है। और गुट निरपेक्ष आंदोलन और भारत के बारे में हम लोग थोड़ा पढ़ लेते हैं। गुट निरपेक्ष आंदोलन भारत की राजनयिक उपस्थिति को बढ़ावा देने और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आर्थिक सहायता शामिल करने के लिए प्रभावी साधन बन गया है। किंतु यूएसएसआर के विघटन से विश्व व्यवस्था पर अमेरिका का प्रभुत्व स्थापित हो गया 1991 में। अब देखेंगे ये नाम क्यों बना था, नॉन अलाइंड मूवमेंट या फिर गुटनिरपेक्ष सम्मेलन की शुरुआत क्यों होगी कि रसिया सुपर पावर थी, अमेरिका भी सुपर पावर था, लेकिन जब उन्नीस सौ इक्यानवे जब रसिया जब टूट गया तो एक तरह से आप देखोगे तो इस तरह की कुछ भी मतलब होती नहीं है, क्योंकि आप देखोगे रसिया ने जो वार्सा पैक्ट बनाया था जो कि सैन्य संगठन था वो भी टूट गया। अमेरिका का नाटो तो हालांकि अभी भी चालू कि नाइनटीन फिफ्टी नाटो के स्थापना कब है? उन्नीस सौ उनचास में, नाइनटीन फोर्टी नाइन में नाटो बनाया गया था, जो भी आर्मी का एक संगठन है बहुत सारे देशों का। तो भारत की नई आर्थिक नीति और अमेरिका के प्रति झुकाव से गुटनिरपेक्षता पर भारत की गंभीरता पर सवाल खड़े कर दिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए गुटनिरपेक्ष क्या, गुटनिरपेक्ष प्रासंगिकता है कि नहीं, मेंस में एक प्रश्न पूछा था वर्तमान परिच्छेद में, ठीक है, वर्तमान संदर्भ में गुटनिरपेक्ष की क्या प्रासंगिकता है, या फिर भारत के संदर्भ में गुटनिरपेक्ष की प्रासंगिकता की बात करेंगे तो क्या है, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ बासठ में जब जब चीन जब हमारे ऊपर हमला करता है तो हम लोग किसी भी संघ में शामिल नहीं थे। हम लोग गुटनिरपेक्ष की बात करें तो इसलिए हमारी मदद करने तो अमेरिका आया, न तो हमारी मदद करने रूस आया, क्योंकि हम किसी भी गुट में नहीं थे। 1965 में जब हमने पाकिस्तान पे आक्रमण किया तो खुल के समर्थन करने पाकिस्तान को कौन आ गया, ठीक है, अमेरिका आ गया, क्योंकि वो मतलब किसमें था, तो वो अमेरिकन गुट में था। 1971 में जब हमने पाक-, हमने तो कभी पाकिस्तान पे हमला किया नहीं, उन्होंने हमला किया तो हमने उनका प्रतिक्रिया व्यक्त किया। 1971 में बांग्लादेश आजाद होता है, पाकिस्तान के साथ हमारा फिर से युद्ध होता है। और अरब सागर में, ठीक है, यूएसएस का सातवां बेड़ा, गूगल का भी सर्च करना है, फिर यूट्यूब सेवेंथ बारा, जो कि बहुत बड़ा एक नेवल का बेड़ा था, सातवां बेड़ा के नाम से जाना जाता है, उसमें पाकिस्तान के सपोर्ट में आ रहा था कौन, तो ध्यान में रखेंगे कौन आ रहा था, तो यहाँ पे यूएसए का सातवां बेड़ा आ रहा था, ठीक है। हमने भी मतलब क्या कि हमारी सरकार उस समय इंदिरा गांधी जी थी, इंदिरा गांधी ने रसिया से बात किया और रसिया ने कहा से हम बिना किसी समर्थन के आपने के साथ मतलब एक संधि करने के लिए हम तैयार हैं। तो हमने 1971 में रसिया के साथ संधि किया था और रसिया ने यूएसए को वार्न किया था अगर आप पाकिस्तान को सपोर्ट करोगे, सातवां बेड़ा अगर भेजोगे तो हम भी भारत के लिए कुछ कर सकते हैं। रसिया उस समय मतलब लुक एंड, लुक एंड वॉच की स्थिति में था, ठीक है। क्या प्रतिक्रिया व्यक्त की जाती है अमेरिका की तरफ से, तो 1971 में एक तरह से देखोगे तो गुटनिरपेक्ष क्या होगा, तो एक समय उसकी प्रासंगिकता कम हो गई, ठीक है, युद्ध के दौरान, ठीक है ना। लेकिन जब तक नेहरू जी रहे, नेहरू जी ने गुटनिरपेक्ष की प्रासंगिकता को बना के रखी, लेकिन इसका बहुत बुरा परिणाम हमको 1962 में, ठीक है, चाइनीज युद्ध में हमको देखने को मिला। अमेरिका के प्रति झुकाव से गुटनिरपेक्षता पर भारत की गंभीरता पर सवाल खड़े हो गए हैं। अभी आप देखो भारत में जब नई आर्थिक नीति आती है 1991 में, जब 1991 में, उन्नीस सौ इक्यानवे में जब नई आर्थिक नीति आती है, तो नई आर्थिक नीति आओगे तो आप क्या करोगे, बहुत सारे कंपनियां को भारत में आमंत्रित करोगे, किसी भी देश में एफडीआई आएगी, तो उसमें कहीं ना कहीं से हमारा झुकाव थोड़ा पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की तरफ भी आप देख सकते हो, ठीक है, हालांकि पूरी तरीके से नहीं, लेकिन थोड़ा सा झुकाव तो है। उन्नीस सौ पैंसठ उन्नीस सौ इकहत्तर की युद्ध के दौरान इंडोनेशिया और मिस्र ने भारत विरोधी रुख अपनाया और पाकिस्तान का समर्थन किया था। देखिए कितना यूजलेस हो गया। 1965 की बात करेंगे और 1971 में भारत, इंडोनेशिया और मिस्र ने चीन के दबाव में आके किसका समर्थन किया, तो किसका? पाकिस्तान का समर्थन किया, जो कि बाजाबते के साथ क्या आना चाहिए, अगर मान लीजिए तीसरा गुट अगर हमने बनाया है तो इस युद्ध के दौरान भारत का समर्थन करना चाहिए, क्योंकि प्रमुख की बात करेंगे तो इसमें इंडोनेशिया डॉक्टर सुकर्णो भी थे, मिस्र की बात करें कर्नल नासिर भी थे, फाउंडिंग मेंबर में ये दोनों देश थे, फिर भी इन्होंने पाकिस्तान का समर्थन किया। तो गुट निरपेक्ष की प्रासंगिकता तो उसी समय समाप्त हो गई, अब तो बस एक नाम का बस रह गया है। अब भारत के लिए ना, नाम का महत्व देखेंगे तो क्या है, ठीक है, तो यूएनएससी, तो यूएनएससी में भारत की उम्मीदवारी का समर्थन नाम के 120 विकासशील देश शामिल है, जिसमें अधिकांश संयुक्त राष्ट्र महासभा के सदस्य। वैश्विक दक्षिण सहयोग की बात करें, नाम के साथ भारत के जुड़ाव से विकासशील दुनिया वैश्विक दक्षिण की आवाज के रूप में भारत की कद को बढ़ाने में भी मदद मिलती है, ठीक है। लेकिन मुझे तो शुरू से ही ये जो नॉन अलाइंड मूवमेंट जो लगता है यूजलेस ही लगता था, अभी भी मुझे ही लग रहा है, तो कहीं ना कहीं से भारत को नुकसान ही हुआ है लॉन्ग टर्म में इससे, ठीक है। बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था को सुदृढ़ करना, नाम एक बहुध्रुवीय विश्व के निर्माण में मदद कर सकता है, जिसमें भारत एक प्रमुख ध्रुव बन सकता है, ठीक है। तो तीसरा ध्रुव बन सकता है भारत, उसका नेतृत्व भारत जैसे देश कर सकते हैं, ठीक है। आगे की राह क्या है, ये मेंस में इसे प्रश्न पूछा जाता है, PRELIMS में तो कम नहीं आता, नाम वगैरह पूछ लेता, बताओ इसमें कौन गुटनिरपेक्ष के नेता नहीं है, बाडुंगा सम्मेलन कब हुआ था, 1955 में हुआ था, ठीक है। या फिर पहला गुटनिरपेक्ष सम्मेलन कहाँ पे, बेलग्रेड में हुआ था 1961 में, ये सब पूछा जाता है। इस बार कहाँ पे हुआ है, इस बार कहाँ पे हुआ है, कंपाला में हुआ है, जो कि युगांडा के राजधानी, कितने नंबर का, सोलहवें नंबर का, ये सब प्रश्न आ सकते हैं। लेकिन गुट निरपेक्ष से ज्यादातर प्रश्न जो है आपके मेंस में आए रहे हैं, ठीक है। भारत के गुट निरपेक्ष आंदोलन के साथ रचनात्मक रूप से जुड़ाव करने की आवश्यकता है, वैश्विक मुद्दों पर आपसी सहमति बनाने पर भी मतलब क्या देना चाहिए, बल देना चाहिए, ठीक है। आप देखेंगे एक है एफएमआर, ठीक है। एफएमआर की बात करें, फ्री मूवमेंट रीजन होता है, ठीक है। ये 16 किलोमीटर का ये क्षेत्र है जिसमें मतलब म्यांमार का कोई भी नागरिक भारत के सीमा में 16 किलोमीटर तक प्रवेश करता है। फिर भारत का कोई भी नागरिक म्यांमार के सीमा में बिना किसी वीजा पासपोर्ट के 16 किलोमीटर तक प्रवेश कर सकता है। अब ये क्या होता है ना, सीमा पे क्या होता है ना, सीमा पे, ठीक है, मान लीजिए ये सीमा है और फिर एक ये सीमा है, ठीक है, सीमा हैदर की बात नहीं हो रही, वाकई में सीमा है, ठीक है। ये सीमा जो है मान लीजिए म्यांमार है, ठीक है, ये मतलब क्या इंडिया है, लेकिन इन दोनों के बीच में, ठीक है, लेकिन इन दोनों के बीच संबंध होते हैं। यहाँ पे जो रहने वाले सीमा पे जो लोग रहने वाला, इंडिया के सीमा जो रहे, इनके बीच में क्या शादी विवाह सब होता है, तो उनके बीच में एक रिलेशन कायम रहे, इसलिए 16 किलोमीटर भारत मतलब म्यांमार के सीमा में जा सकता है और म्यांमार के लोग जो है 16 किलोमीटर की बात के भारत की सीमा में आ सकता है, ठीक है। तो वहां पे एक बहुत ही डेमोक्रेटिक नेता हुआ करते थे जिसका नाम था आंग सान सूची, ठीक है, क्या नाम है, आंग सान सूची। लेकिन क्या हुआ ना, जब वो तो बहुत अधिक लड़कर आई थी, उनके पिताजी की भी हत्या कर दी गई थी जिनका नाम आंग सान था, इनका नाम सूची है, दोनों का आपस में मिलाने पे आंग सान सूची बनता। उनके पिताजी भी डेमोक्रेटिक लीडर थे जिसने वियतनाम की आजादी के लिए लड़े थे। बाद में ये भी बहुत सालों तक जेल में थी, जब जेल से निकलते ही इनको नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया जाता है और वहां के प्रधानमंत्री बनती है। लेकिन क्या होता है ना, कुछ समय पहले म्यांमार में सैनिक शासन लागू हो जाता है, इनको फिर से जेल में बंद कर दिया जाता है। अब भारत के साथ एफएमआर ऑलरेडी मतलब साइन था, अब जब वहां पे आर्मी रूल जब वहां पे लागू हुई तो वहां पे लोगों का क्रैकडाउन होना शुरू हुआ, और तो वहां के लोग भी और साथ में म्यांमार से जो आने वाले जो रोहिंग्या शरणार्थी थे भारत में प्रवेश करने लगे। तो F M R, F M R use का, F M, F M R जो था इसका गलत प्रयोग होने लगा, इसलिए गृह मंत्रालय ने भी हल, अ, सा-, घोषणा किया है भाई साहब हम एफ एम आर को मतलब क्या करने वाले, समाप्त करने वाले, क्योंकि हमने वहां के डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के साथ ही समझौता किया था। अब वर्तमान में वहां डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के जो नेता जो है उनको आपने क्या कर रहा है, कैद करके रखा है, ठीक है। तो अभी गृह मंत्रालय ने इसके बारे में एक घोषणा किया था जो कि काफी अभी चर्चा में रहा है, ठीक है। तो इंडियन एक्सप्रेस का ये न्यूज है, इसको आपको ध्यान में रखना है। चलिए आप इसको पढ़ते हैं, मैंने अपना बता दिया, अब इसमें क्या क्या उसको जरा देख लीजिएगा, ठीक है। हाल में केंद्रीय गृह मंत्री ने भारत म्यांमार की सीमा पूरी लंबाई में बार लगाने की घोषणा की, मतलब घेर दूंगा, जिससे भारत म्यांमार के बीच में मुक्त संरक्षण व्यवस्था, फ्री मूवमेंट रीजन, रीजन की बात करेंगे जिसको एफएमआर कहते हैं, प्रतिबंधित हो सकता है। उद्देश्य क्या है? तो मणिपुर, मिजोरम, असम, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश जैसे राज्यों से गुजरने वाली 1643 किलोमीटर की सीमा पे लोगों की निर्बाध आवाजाही को कम करना, ठीक है। 1643 किलोमीटर सीमा की बात करेंगे हमारा म्यांमार के साथ लगता है, ठीक है। कितना? 1643 किलोमीटर की सीमा की बात करें हमारा म्यांमार के साथ लगता है। मणिपुर है, मिजोरम है, असम है, नागालैंड है, अरुणाचल प्रदेश से ध्यान में रखिएगा, 1643 किलोमीटर की सीमा है। मुक्त संचरण व्यवस्था जिसको F R, F R, F M R कहते हैं, ठीक है। तो मुक्त संचरण व्यवस्था दोनों देशों के बीच में पारस्परिक रूप से सहमत व्यवस्था, जो सीमा के दोनों रहने वाले जनजाति को बिना वीजा को दूसरे देश के अंदर में 16 किलोमीटर की यात्रा करने की अनुमति देती, जो बात मैंने बताया, ठीक है। म्यांमार के लोग भी भारत में 16 किलोमीटर आ सकते हैं और भारत के लोग भी मतलब क्या हो सकते हैं, म्यांमार में 16 किलोमीटर तक जा सकते हैं, ठीक है। इसको आपको ध्यान में रखना है। सीमा पर रहने वाले व्यक्तियों के पड़ोसी देशों में 2 सप्ताह तक रहने के लिए 1 साल सीमा पास की आवश्यकता होती है, ठीक है। मतलब एक बार अगर आप सीमा पास अगर आप ले लेते हो तो आप 2 सप्ताह तक रह भी सकते हो। मतलब भारत का कोई भी नागरिक म्यांमार में जाके 2 सप्ताह तक रह सकता है, भाई कोई म्यांमारी नागरिक भारत में आके 2 सप्ताह तक रह सकता है। इससे सरकार की एक नीति थी, ठीक है, एक इस नीति के हिस्से के रूप में 2018 में लागू किया गया था, ठीक है। एक ईस्ट नीति, ठीक है। एक नीति बहुत पहले आई थी जिसको पता है लुकिस्ट, लुक, लुकिस्ट, लुक ईस्ट नीति कुछ कहते हैं, ठीक है।
पॉलिसी।
लुक ईस्ट पॉलिसी है ना, लुक ईस्ट पॉलिसी, ठीक है। तो ये बहुत पहले आई थी, I think किसकी सरकार में आई थी, वाजपेयी जी की शायद सरकार था शायद, ठीक है। और ये जो अभी जो है सो एक्ट ईस्ट नीति है जो कि 2018 में लागू किया गया था। अब देखिए एफएमआर का उद्देश्य क्या है, स्थानीय सीमा व्यापार को सुविधाजनक बनाना, राजनयिक संबंधों में सुधार करना, सीमावर्ती निवासियों के लिए शिक्षा स्वास्थ्य सेवा के पहुंच को सुधार करना। तो जाहिर सी बात है कुछ चुनौती भी होगा, तो इसका चुनौती क्या है इसके बारे में हम लोग देखेंगे। मुक्त संचरण व्यवस्था का औचित्य क्या है, क्या इसका इंपॉर्टेंस है, तो आप ध्यान में रखेंगे। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की बात करेंगे तो 1826 में यांडबू की संधि के द्वारा वर्तमान भारत म्यांमार सीमा स्थापित किया गया, ठीक है। 1826 में एक संधि हुई थी, यांडबू की संधि, जो कि एग्जाम में पूछा भी जाता है। तो इसी में भारत और म्यांमार के बीच में क्या था, तो सीमा को क्या किया गया था, निर्धारित किया गया था, ठीक है।
किंतु इस विभाजन ने साझा जातीयता और संस्कृत वाले समुदायों को अलग कर दिया, जिसे नागालैंड और मणिपुर में नागा, मणिपुर और मिजोरम में कुकी चिन मिजो समुदाय शामिल थे। अब दोनों के बीच में जब सीमा बना, पहले तो भाई क्या थे, लोग इधर उधर जाते थे, शादी विवाह करते थे, कुछ लोग उधर रह गए, कुछ लोग इधर रह गए, लेकिन बीच में जब सीमा खींच दिया गया तो दोनों लोगों में क्या होगा, विभाजन होगा, जिसमें नागालैंड और मणिपुर में नागा, मणिपुर और मिजोरम में कुकी चीन मिजो समुदाय शामिल है, ठीक है। मतलब कुछ उधर चले गए, कुछ इधर चले गए। तो भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ तो लाहौर जब पाकिस्तान के हिस्सा में गया तो लाहौर में तो बहुत सारे हिंदू भी रहते थे, और जो भारत का जो पश्चिमी पंजाब है तो इसमें भी बहुत सारे मतलब क्या थे, मुस्लिम भी रहते थे, कुछ पाकिस्तान के लोग इधर भी रहते थे, भारत के लोग उधर भी रहते थे। अब दोनों के बीच में जब बंटवारा हो गया तो क्या हो गया, बहुत ज्यादा दिक्कतें हो गई। तो सेम 1826 में भी सेम चीजें हुई थी। सांस्कृतिक और आर्थिक संबंधों में सुविधाजनक बनाना, एफएमआर सीमावर्ती समुदाय को रिश्ते बनाए रखना, सीमा पार व्यापार में संलग्न होने की भी अनुमति देता, मतलब आप जाकर व्यापार भी कर सकते हो। क्षेत्रीय संबंधों को बढ़ावा देना, एफएमआर म्यांमार के साथ संबंधों को मजबूत करने के लिए भारत की एक्ट ईस्ट नीति का हिस्सा है, जो कि 2018 में था, ठीक है। मुक्त संचल व्यवस्था को खत्म करने के कारण क्या है, क्या कारण है जो हम लोग इसको खत्म कर रहे हैं? तो सबसे पहले अवैध प्रवासन, जो माइग्रेट जो है सो मतलब वहां से क्या कर रहे हैं, गलत तरीके से भारत में प्रवेश कर रहे हैं। हलिया मणि मणिपुर संघर्ष में म्यांमार में भारत में आ, आदिवासी कुकी चिन लोगों का अवैध प्रवास का मुख्य कारण था। मतलब क्या करते थे ये लोग, आते हैं गलत तरीके अफीम वगैरह बेचना, ड्रग्स वगैरह भी लेकर आते हैं, तो इससे ये भी एक रीजन था, क्योंकि म्यांमार जो है गोल्डन क्रिसेंट का एक गोल्डन ट्रायंगल है, गोल्डन गोल्डन क्रिसेंट है, जो कि मतलब क्या कर ड्रग्स के लिए जाना जाता है, ठीक है। और इधर से भी आना शुरू हो गया था। दूसरा जो रोहिंग्या संकट है, रोहिंग्या संकट एक मानवीय और मानवाधिकारी त्रासदी है। रोहिंग्या शरण की तलाश में पड़ोसी देश विशेषकर भारत और बांग्लादेश चले गए, जिससे भारत म्यांमार संबंधों का तनावपूर्ण बना, ठीक है, ध्यान में रखेंगे आप। साथ में क्या नशीली दवाएं और तस्करी हथियारों का भी व्यापार शुरू हो गया है। खुली सीमाएं और एफएमआर का दुरुपयोग तस्करी और विद्रोही गतिविधियों को सक्षम बनाता है। आंतरिक सुरक्षा की बात करेंगे तो बिना बार वाली लंबी सीमा नियंत्रण और राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए चुनौतियां प्रस्तुत करती है। जो भारत और पाकिस्तान के सीमा पे बार लगा हुआ है, म्यांमार सीमा हमारा खाली है, बांग्लादेश के सीमा पर भी हमने बार लगा रखा है, नेपाल सीमा पे बार लगाने की जरूरत है नहीं, ठीक है, फ्रेंडली कंट्री है और को, कोई भी व्यक्ति कभी भी जा सकता है, ठीक है। नेपाल के जाने के लिए तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन म्यांमार सीमा हमारा क्या है, खाली है। तो यहाँ पर भी क्या है, बार लगाने की बात चल रही है। जब बार लगाने की बात जब चलेगी तो भाई एफएमआर तो खत्म ही हो जाएगा ना, समझ रहा है ना। तो रोहिंग्या संकट है, अभी जो कुकी मैती संघर्ष जो आपको देखने को मिला था तो उसमें भी एफएमआर थोड़ा चर्चा में था, क्योंकि कहीं ना कहीं से बोला जा रहा था तो भाई ये लोग क्या करते हैं ना, कुकी लोग तो ये म्यांमार से मतलब ड्रग्स लाके मतलब क्या करते हैं यहाँ पे, मतलब क्या करते हैं, सेल करते हैं, ठीक है, मतलब बेचते हैं, लोगों को देते हैं, ठीक है। तो वो भी काफी चर्चा में आ गया था।
आप देखेंगे ईरान और पाकिस्तान की बात की बात करेंगे इनके बीच में टकराव उत्पन्न हो गया, ठीक है। आप पता है पाकिस्तान का पड़ोसी देश ईरान है, सीमा बनाता, पाकिस्तान का पड़ोसी देश अफगानिस्तान भी है, पाकिस्तान का पड़ोसी देश की बात करें भारत भी है, पाकिस्तान का कुछ सीमा की बात करें तो पीओके हमारा पाकिस्तान कब्जा करके रखा हो तो उससे चीन के साथ भी उसकी सीमा लगती है। इस सारे चीजों अगर हम देख लेंगे तो पाकिस्तान के ईरान के साथ संबंध खराब हो रहा है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा खराब हो गया। अफगानिस्तान के साथ तो बहुत ही ज्यादा खराब है, ठीक है, हमारे साथ भी इन्होंने खराब करके रखा है, तो इनके कोई भी पड़ोसियों के साथ इनके संबंध क्या है, अच्छे नहीं है। हाल में क्या किया ना, पाकिस्तान ने बलूचिस्तान वाले इलाके में ईरान ने मिसाइल हमला किया, जिसे जवाबी कार्रवाई में पाकिस्तान ने भी ईरान पर हमला किया। दुनिया के विभिन्न हिस्से खास करके पश्चिमी एशिया में बढ़ते भू राजनीतिक संघर्षों और तनावों के बीच में ईरान और पाकिस्तान के बीच में टकराव एक चिंताजनक विषय है। अब पाकिस्तान को जब बलूचिस्तान इलाका, पाकिस्तान में चार प्रांत है, मतलब फोर स्टेट है, सिंध है, बलूचिस्तान है, ठीक है, एक सिंध है, बलूचिस्तान है, ठीक है, और क्या है यार, एक भारत वाला जो इलाका जो कश्मीर जिसको कहते हैं उसको भी ये लोग मान रखा है, एक और भी है, ठीक है। तो मुख्यतः चार है, ध्यान रखिएगा, उसमें से बलूचिस्तान सबसे बड़ा है, उसका ही सीमा मतलब क्या लगता है, ईरान को लगता है। अब यहाँ पे ईरान का कहना है कि बलूचिस्तान का जो टेरर जो है वो मतलब ईरान में आके मतलब वो करते हैं, ठीक है, इसलिए मतलब ईरान ने मतलब क्या किया, ईरान ने मिसाइल हमला किया, जिसके जवाबी कार्रवाई में पाकिस्तान ने भी ईरान पे मतलब क्या किया, हमला किया। ईरान का तर्क है कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान में सक्रिय अलगाववादी संगठन जैश अल अदल, ठीक है, ध्यान रखिएगा, जैसे मोहम्मद नहीं है, जैश अल अदल की गतिविधियों से ईरान पहले से परेशान है। दिसंबर 2023 में, ठीक है, ईरान की सीमावर्ती क्षेत्र बलूचिस्तान के रास्त कस्बे में दिए गए हमले का जवाब माना जा रहा है। उस हमले में तेरह ईरानी सैनिक जो थे मारे गए थे, ठीक है, 2023 में, ठीक है, जैश अल अदल का आक्रमण होता है जिसमें तेरह ईरानी सैनिक जो थे मारे गए थे। पाकिस्तान जो है ध्यान रखें वो भी मतलब क्या करता है, जवाबी हमला करता है। तो पाकिस्तान की आंतरिक राजनीति जहां अगले माह में चुनाव है, ईरानी मतलब अभी तो चुनाव हो गया लेकिन वहां पे उस समय चुनाव था। ईरान हमले के दो दिन बाद वहां सिस्तान और बलूचिस्तान में बलूच अलगाववादी समूह ने ठिकानों पर हवाई प्रहार किया, ठीक है, ध्यान रखें कौन सा है, सिस्तान और बलूचिस्तान में बलूच अलगाववादी समूह के ठिकानों पे, ठीक है, क्या किया, हवाई हमला किया, ठीक है। ईरान पाकिस्तान की संप्रभुता में दखल का आरोप लगा। पाकिस्तान का कहना है मतलब ईरान ने हमारे संप्रभुता में मतलब क्या किया, मिसाइल हमला किया है, इससे हमारे संप्रभुता में क्या है, दखल का आरोप लगाया पाकिस्तान ने। तनाव का मुख्य कारण की बात करें क्या है, तो सीमा विवाद है। ईरान और पाकिस्तान के बीच में लगभग नौ सौ उनसठ किलोमीटर की लंबी बॉर्डर है, ध्यान में रखेंगे, जो ईरान के सबसे बड़े प्रांत सिस्तान बलूचिस्तान और पाकिस्तान के सबसे बड़े प्रांत, ठीक है, बलूचिस्तान को विभाजित करती है। तो दो तरह के बलूचिस्तान है, एक सिस्तान बलूचिस्तान है, एक सीधे बलूचिस्तान है। तो सिस्तान बलूचिस्तान की बात करेंगे तो ये आपको ईरान में पड़ता है। अब पाकिस्तान में कौन सा बलूचिस्तान है, तो सीधे मतलब बलूचिस्तान आपको कहाँ पड़ता है, पाकिस्तान में पड़ता है। तो दोनों के बीच में सीमा है।
जातीय भेद भी भाव भी बहुत बड़ा रीजन है, क्योंकि ईरान में पंचानवे प्रतिशत शिया आबादी है, जबकि पाकिस्तान एक सुन्नी संगठन वाला देश है, सुन्नी मुसलमान है यहाँ पे। तो सुन्नी संगठनों द्वारा आरोप लगाया जाता है कि ईरान में अल्पसंख्यक सुन्नियों, खास करके सिस्तान बलूचिस्तान में रहने वाले के साथ भेदभाव किया जाता है, क्योंकि पाँच प्रतिशत ही सुन्नी की बात करेंगे तो आपको क्या है, ईरान में आपको देखेंगे बाकी पंचानवे प्रतिशत वहाँ पे सी सिया है, जबकि पाकिस्तान की बात करेंगे तो सिया बहुल आबादी वाला देश है। अलगावादी गतिविधि की बात करेंगे तो ईरान का आरोप है कि पाकिस्तान ने बलूचिस्तान स्थित सुन्नी अतिवादी संगठन उसके सिस्तान बलूचिस्तान प्रांत के सुन्नी जनसंख्या को भड़काने का काम करते हैं, जिससे पाकिस्तान सेना भी मदद करती है, ठीक है। पर सिस्तान में बहुत सारा मतलब चीजें मतलब निकल कर आ रही है, और जो ईरान के खिलाफ जो गतिविधि जो सिस्तान बलूचिस्तान में हो रहा है उसमें पाकिस्तान मतलब उसका मदद कर रहा है, ऐसा कहते हैं। बलूच आबादी की शिकायतें में समस्याएं की बात करेंगे तो ईरान और पाकिस्तान दोनों में बलूच ने हाशिए पर जाने का अनुभव किया है। पाकिस्तान में बलूच को पंजाबी प्रभुत्व वाली राजनीतिक संरचना के भीतर एक जातीय अल्पसंख्यक के रूप में चुनौतियों का सामना कर रहा है। वही ईरान की बात करेंगे तो ईरान में वो जातीय एवं धार्मिक अल्पसंख्यक है, ठीक है, क्योंकि वो क्या है तो सुन्नी समुदाय से आते हैं। और ईरान मुख्यतः अगर बात करेंगे तो क्या है तो ध्यान रखिए वो शिया समुदाय वाला देश है। बलूच राष्ट्रवादी आंदोलन भी चल रहा है, ठीक है। ईरान और पाकिस्तान दोनों में बलूचों का दयनीय स्थिति ने ग्रेटर बलूचिस्तान राज्य बनाने की मांग करने वाले अलगावादी आंदोलनों का बढ़ावा मिला। इनका कहना है कि ऐसा भाई देखो, जो सिस्तान वाला जो बलूचिस्तान है और पाकिस्तान वाला बलूचिस्तान है, दोनों को मिलाएंगे एक नया देश बनाएंगे ना, तो हमको पाकिस्तान में भी नहीं रहना, हमको ईरान में भी नहीं रहना, दोनों को मिला के एक नया देश बनाने की बात चल रही है, ठीक है। तो बलूच लिबरेशन आर्मी बीएलए जैसे समूहों से जुड़े विद्रोही संबंधित राज्य के खिलाफ सशस्त्र संघर्ष में शामिल है। पाकिस्तान में भी विद्रोह हो रहा है पाकिस्तान से अलग होने के लिए, और बलूचिस्तान सिस्तान जो है जो कि ईरान में पड़ता है वहां पर भी बलूच समुदाय जो है अलग होना चाहते हैं। जैश अदल की बात करेंगे, एक सुन्नी आतंकवादी समूह है जिसका उद्भव 2012 में हुआ, जो कि मतलब कहाँ पे बेस है, पाकिस्तान बेस है, लेकिन मुख्य रूप से इनका एक्टिविटी की बात करेंगे तो ईरान पाकिस्तान सीमा पे है, ठीक है। तो ईरान पाकिस्तान के सीमा के दोनों ओर रहने वाले जातीय बलूच समुदाय के सदस्यों से बना है, ठीक है। इसमें ईरान के भी सदस्य है और इसमें पाकिस्तान के भी सदस्य। इनका मानना क्या है भाई साहब, ईरान वाला जो सिस्तान बलूचिस्तान है और पाकिस्तान वाला जो बलूचिस्तान है, दोनों को मिलाएंगे क्या बनाएंगे तो ग्रेटर बलूचिस्तान बनाएंगे, ठीक है, ऐसा ये डिमांड करते हैं। जैश अदल का उद्देश्य ईरान के पूर्वी सिस्तान प्रांत और पाकिस्तान के दक्षिणी पश्चिमी बलूचिस्तान प्रांत के लिए स्वतंत्रता प्राप्त करना है, ठीक है, इसलिए विभिन्न प्रकार की गतिविधि जो है करते रहते हैं, ठीक है, ध्यान में रखना। तो ये प्रश्न जो था आपका किससे था, तो भारत और सॉरी भारत वाला पाकिस्तान और ईरान के बीच में जो संबंध जो खराब हुए हैं ध्यान में उनसे था। अब शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट आ गई, ठीक है, द हिंदू का सोर्सेस है, यहाँ पे एक शिक्षा की एक रिपोर्ट आई जिसको बोला शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट आई, इसको जरा आपको ध्यान में रखना है।
प्रथम फाउंडेशन, ठीक है, प्रथम फाउंडेशन एक एनजीओ है, ठीक है, तो प्रथम फाउंडेशन द्वारा बियॉन्ड बेसिक शीर्षक से वार्षिक शिक्षा रिपोर्ट जारी की गई है। यह रिपोर्ट ग्रामीण क्षेत्रों में 14 से 18 वर्ष के बच्चों पर केंद्रित है। तो शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट जो है, जो कि मतलब प्रथम फाउंडेशन के द्वारा जारी की गई है, ये मतलब ग्रामीण क्षेत्रों में बच्चों से संबंधित, जिसमें वार्षिक उनका उम्र कितना, तो 14 से 18 वर्ष आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। जिसमें जिसके जिसमें छात्रों द्वारा दी जाने वाली गतिविधियों, उनकी बुनियादी और व्यवहारिक पठन तथा गणित क्षमताओं एवं डिजिटल जागरूकता एवं कौशल पर चर्चा की गई है, ठीक है। तो ये जो रिपोर्ट जो आई है, शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट जो आई है, इनके बारे में हम लोग थोड़ा जान लेते हैं। तो इनको संक्षेप में बोला जाता है ACER, ठीक है। ACER 2023 में 26 राज्य के 28 जिलों में किए गए एक सर्वेक्षण पर आधारित, ठीक है, 26 राज्य में किया गया, 26 राज्य के 28 जिलों में, जो कि 14 से लेकर 18 आयु वर्ग के, ठीक है, 34,745 युवाओं तक मतलब इसकी एक्सेस है, मतलब इतने युवाओं का इसमें सर्वे किया गया। 14 से 18 वर्ष के छियासी दशमलव आठ प्रतिशत बच्चे किसी शैक्षणिक संस्था में नामांकित है, ठीक है, किसी शैक्षणिक संस्था में नामांकित है। छियासी दशमलव आठ प्रतिशत बच्चे जो पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं किसी न किसी शैक्षणिक संस्था में, ठीक है। चार बिंदुओं पर सर्वे किया है, कौन कौन सा बिंदु है? बुनियादी पढ़ने, गणित और अंग्रेजी की क्षमता है, रोजमर्रा की गणनाओं में बुनियादी कौशल का अनुप्रयोग, जैसे मान लीजिए चावल कितना रुपए किलो देता है, बीस रुपए किलो दिया तो 200 ग्राम का दाम बताओ, 300 ग्राम का दाम बताओ, इस सब टाइप के प्रश्न उनसे पूछे गए। लिखित निर्देशों को पढ़ना और समझना है कि नहीं, देखेंगे। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति पढ़ा और लिखा नहीं है, फिर भी उनके पास बुनियादी कौशल का अनुप्रयोग होता है कि घर में दादाजी दादी जी नहीं पढ़े लिखे होंगे, लेकिन फिर भी वो पैसा को गिनना, ठीक है, अगर मान लीजिए कोई चावल अगर पचास रुपए किलो दे रहा है तो ढाई सौ ग्राम का कितना दाम होगा, ये सब वो आसानी से लोग बता देते हैं, ठीक है, उनको बोलते हैं बुनियादी कौशल का अनुप्रयोग। वित्तीय गणना जैसे वास्तविक जीवन में करने की आवश्यकता है। बहुत सारा लोग तो पढ़े लिखे तो होते हैं, दुकान पे चले जाएंगे, बोलेंगे कितना का सामान, बारह सौ रुपया का, सर डिस्काउंट दीजिए, बोला ठीक है चलो बीस परसेंट डिस्काउंट दे देंगे। अब बीस परसेंट डिस्काउंट तो दे दिया, लेकिन जो खरीदने वाला उसको समझ में नहीं आ रहा सर बीस परसेंट डिस्काउंट करके कितना पैसा दे। उसको वास्तविक जीवन में बहुत सारा गणित का प्रयोग होता है, उनके बारे में जानकारी है कि नहीं, ये भी उनसे सवाल किए गए, ठीक है। सकारात्मक निष्कर्ष क्या निकल कर आता है, तो सकारात्मक निष्कर्ष पॉजिटिव रिस्पॉन्स क्या निकल कर आता है, तो उच्च, उच्च नामांकन दर है। कुल मिलाकर 14 से 18 वर्ष के छियासी दशमलव छह प्रतिशत बच्चे एक शैक्षणिक संस्था में नामांकित है। नामांकित नहीं होने वाले युवाओं का प्रतिशत, 14 वर्षीय युवाओं का प्रतिशत कितना है, 3.9 प्रतिशत, अठारह वर्षीय युवाओं का प्रतिशत बत्तीस दशमलव छह प्रतिशत है। मतलब जो 14 वर्ष से जो कम उम्र के जो है बच्चे, जो 14 वर्षीय युवाओं की संख्या 3.9 प्रतिशत जिन्होंने अभी नामांकन कराया नहीं, 18 वर्ष युवाओं के लिए वो बढ़कर हो जाता है दस गुना, दस गुना नहीं तो बत्तीस दशमलव छह प्रतिशत, इसको आपको ध्यान में रखना है। अधिक छात्र की बात करें, अधिक छात्र माध्यमिक शिक्षा की ओर बढ़ रहे हैं। आज भारत में अधिक बच्चों के पास करने से कहीं अधिक वर्षों की स्कूली शिक्षा है। यह आकांक्षा की महामारी से उत्पन्न आर्थिक संकट के परिणाम स्वरूप बड़े बच्चों को स्कूल छोड़ना पड़ेगा, गलत साबित हुई है, ठीक है, ध्यान में रखना, मतलब बच्चे पढ़ रहे हैं अभी भी।
शिक्षा प्रणाली की चुनौती देखेंगे तो पढ़ने और पढ़ने और अंकगणितीय क्षमताओं के मूलभूत कौशल का अंतर है। लगभग 25% लोग ग्रेड दो का पाठ नहीं पढ़ सके, मतलब समझ रहे हैं ना, मतलब दूसरे क्लास का जो चैप्टर जो था उसमें 25% बच्चे उसको नहीं पढ़ पाए। और 50% अधिक बच्चे जो है ग्रेड फाइव तक अपेक्षित अंक गणित कौशल के साथ साथ कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। मतलब ग्रेड फाइव तक के अपेक्षित अंक गणित, मतलब पांचवा क्लास का जो मैथमेटिक्स है उनको 50% बच्चों को सॉल्व करने में दिक्कत हो रहा था, ठीक है, जिससे पता चलता है भाई साहब हमारे मूलभूत शिक्षा में कितने प्रतिशत, मतलब कितना, मतलब हमारा मूलभूत शिक्षा जो है कमजोर है, मतलब बेसिक शिक्षा हमारा कितना कमजोर है, इससे ये चीज पता चलता है, ठीक है। डिजिटल कौशल में लैंगिक असमानता की बात करें तो उनतीस, उन्नीस दशमलव आठ महिलाओं की तुलना में तैंतालीस दशमलव सात पुरुषों के पास स्मार्टफोन है, मतलब महिलाओं के पास स्मार्टफोन नहीं है, ठीक है, मतलब केवल उन्नीस दशमलव आठ प्रतिशत लड़कियों के पास, सिर्फ महिलाओं के पास स्मार्टफोन है। वही पुरुष की बात करेंगे तो forty three point seven प्रतिशत पुरुषों के पास क्या स्मार्टफोन है, ठीक है। पढ़ने और अंक गणित के कौशल में लैंगिक असमानता भी देखने को मिलती है। अधिकांश कार्यों में पुरुष ने अंक गणित और अंग्रेजी पढ़ने में महिलाओं की तुलना में बेहतर प्रदर्शन किया। तो मैथ भी पुरुषों के ठीक थे, अंग्रेजी भी ठीक थे कंपेयर टू फीमेल। जो बुनियादी अंक गणित और पढ़ने के कौशल को लागू करने की क्षमता का परीक्षण करते हैं। उदाहरण के लिए इक्यावन प्रतिशत पुरुषों की तुलना में केवल इकतालीस दशमलव एक प्रतिशत महिलाएं समय बताने में सक्षम थी, ठीक है, मतलब उन समय भी सही से नहीं बता पाती, मतलब घड़ी देखने नहीं आता था। पुरुषों की बात करें, पुरुषों में छत्तीस दशमलव तीन प्रतिशत की तुलना में कम महिला इक्कीस दशमलव आठ प्रतिशत विज्ञान, प्रौद्योगिकी, इंजीनियरिंग और गणित स्ट्रीम में स्ट्रीम है, ठीक है, मतलब ये उच्च शिक्षा की बात हो रही है, मतलब पुरुष छत्तीस दशमलव तीन प्रतिशत तो फीमेल की बात करें तो मात्र twenty eight point one प्रतिशत। व्यावसायिक प्रशिक्षण की बात करेंगे तो व्यावसायिक प्रशिक्षण में केवल 5.6 प्रतिशत युवा पार्टिसिपेट करते हैं। मतलब ऐसा शिक्षा जैसे आईटीआई कर रहा है, कोई पॉलिटेक्निक कर रहा है, मतलब उनके बाद तुरंत उनको रोजगार मिल जाएगा, तो उनमें मात्र पाँच दशमलव छह प्रतिशत युवा ही भाग लेते हैं। खराब गुणवत्ता वाला श्रम बल की बात करेंगे तो मूलभूत संख्यात्मक से यह कमी देश की श्रम शक्ति की गुणवत्ता पर क्या कर महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है, ठीक है। अगर मान लीजिए युवा पढ़ा लिखा ही हो जाएगा लेकिन वो कौशल युवा नहीं होगा तो विकसित भारत तो कभी भी नहीं हो सकता है, ठीक है। श्रम बल अगर अधिक हो जाए, अगर मान लीजिए काम करने वाले लोगों की संख्या मतलब दस है, लेकिन मान लीजिए किसी मशीन को चलाना है, ठीक है, चलो ठीक है, किसी मशीन को चलाना है और वहां पे दस लोग हैं, लेकिन दस में से किसी लोगों को मतलब मशीन चलाने नहीं आता, दसों के दसों बेरोजगार है, तो जनसंख्या पे क्या पड़ेगा? जनसंख्या सरप्लस होने से फायदा भी होता है, जनसंख्या सरप्लस होने से बर्डन भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जनसंख्या ज्यादा हो गया और किस कोई भी हमारा जो कोई भी हमारा जो मतलब जो मजदूर के कह लीजिए फिर श्रम शक्ति वाले कौशल नहीं है, तो हमारे लिए वो सरप्लस जनसंख्या किसी भी काम का नहीं है, ठीक है। इसको आपको ध्यान में रखिएगा। तो आज के Current Affairs के क्लास को यहीं पे कंटिन्यू रखेंगे। कल हम लोग राष्ट्रीय घटनाक्रम को हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। इसका भी पीआईबी, द हिंदू, दैनिक जागरण, जनसत्ता एवं अन्य के स्रोत इसको लिया गया है। तो अभी लोग अंतर्राष्ट्रीय देख रहे थे, कल हम लोग राष्ट्रीय घटनाक्रम को कल हम लोग कल की क्लास में देखेंगे, इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो फिर।